हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉ दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉ दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel FREEDOM FROM HOSPITAL में। दोस्तों, दर्द एक ऐसा चीज़ है, बूढ़ा हो या जवान हो, किसी को भी दोस्तों परेशान कर सकता है। दर्द जब होती है तो इंसान को ऐसा लगता है कि पेन किलर दे दो या फिर सर्जरी करा लो, कुछ भी कर लो, मगर मुझे भयंकर दर्द से निजात दिलाओ। जब ये लंबा खींचता है तो इंसान लाचार हो जाता है, तभी सर्जरी होती है। दोस्त, मैं आपको हमेशा एजुकेट करने को कोशिश करता हूं कि आप अपने घर बैठ के अपना ACUPRESSURE के माध्यम से, होम AYURVEDA के माध्यम से अपने आप में स्वयं अपने समस्या को समाधान करें और आपको बड़ी मुसीबत से बचने का पूरा मौका मिल जाए, एक ब्रीदिंग स्पेस मिल जाए। दोस्तों, पहली बात है कि आपकी जो मानसिकता है उसको कहीं ना कहीं बदलना पड़ेगा कि हम दवाई से ही अपने जीवन को चला सकते हैं। नहीं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो दवाई के बिना भी चल सकती है। अपने किचन से आप चला सकते हो, अपना ACUPRESSURE के पॉइंट से चला सकते हो, अपने लाइफस्टाइल को थोड़ा बदल के अपने जीवन को बेहतर कर सकते हो। बल्कि रैदर देन बड़े बड़े अस्पताल है, दवाई है, सर्जरी है, उससे तो दोस्तों आप बेहतर कर सकते हो। सिर्फ एक प्रयास करने की ज़रूरत है। इस प्रयास को आगे बढ़ाने के लिए मैं आपको कई सारा टिप्स देता हूँ, वीडियो बना के देता हूँ। साथ साथ मेरी किताब MY HEALTH IN MY HAND, Hindi अंग्रेजी किताब आपको हेल्प कर रहा है। साथ साथ हमने पेन ड्राइव, DVD सब कुछ तैयार कर रखे हैं जो आप लेके भी अपना इलाज कर रहे हो और दूसरों को भी हेल्प कर रहे हो। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो खास है। जिन्होंने भी चल नहीं पाते हैं, उठ नहीं पाते हैं, हमेशा तकलीफ में रहते हैं, अपनी जो दिनचर्या है वो पूरा बिल्कुल ठप हो गया है, ऐसे लोगों के लिए ये एक संजीवनी की तरह काम करेगा। जो टिप्स दे रहा हूँ ये आपको हफ्ते में यानी वीकली दो बार दोस्तों इस्तेमाल करनी है। तो आप देखोगे आपके बॉडी का कहीं पे भी अगर पेन है, JOINT PAIN है, मस्कुलर पेन है, नसों में दर्द है, सुन्नपन है, आपको तनाव बहुत ज़्यादा रहती है, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन के शिकार हो, दोस्तों सब में लाभ हो गया। और ख़ास करके हार्ट वगैरह दोस्तों बहुत अच्छा रहेगा, खून आपका पतला होगा और आप एक अच्छा ज़िंदगी दोस्तों जी सकते हो। ये जो आयुर्वेदिक चिकित्सा है प्रस्तुत करोगे, जो वीकली आपको दो बार लेना है। 250 एम एल दूध और उतना ही पानी यानी टोटल हो गया आधा लीटर। इसमें आप एक टुकड़ा ADRAK यानी कम से कम एक इंच, उसके साथ साथ एक चम्मच सौंठ या हरड़ का पाउडर और आधी चम्मच DALCHINI का पाउडर और दो हरी इलायची यानी CHOTI ELAECHI को कूट के उसमें डालनी है और धीरे धीरे इसको धीमे आंच में पकानी है। जब पानी यानी ढाई सौ एम एल जो पानी था वो सूख जाए, जल जाए, तो इस दूध को निकाल के गुनगुने हालत में अगर आप पियोगे तो आपको दोस्तों गठिए के रोग में बहुत ही जल्दी राहत मिलेगी और रिजल्ट आपको विदिन एक महीने के अंदर आ जाएगा। दूसरा तरीका है, आपने जो एक डेढ़ इंच जहाँ पे आप ADRAK लिए थे उसके जगह आप दो कली लहसुन का प्रयोग कर सकते हो, यानी दो कली लहसुन को कूट के भी उसमें डाल के इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपको स्मेल अच्छा लगता है तो। एक बारी इसे पी के देखें, एक बारी आप लहसुन वाला प्रयोग करके देखें, दोनों से जो आपको अच्छा लगता है, जिसका स्मेल आपको अच्छा लगता है, क्योंकि इक्वली दोनों ही काम करेगा, जो तुम्हें अच्छा लगता है वो आप इस्तेमाल करें, क्योंकि इस सब में एंटीसेप्टिक, एंटीबायोटिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी बहुत सारा दोस्तों गुण पाया जाता है। नेचुरल पेन किलर है और सूजन कम हो जाएगी आपका शरीर से जो पानी एक्स्ट्रा जो हमारा कहते हैं जलीय अंश रहता है वो दोस्तों ख़त्म हो जाएगा। बात पीत कफ बैलेंस्ड होगा और ख़ास करके कफ की मात्रा दोस्तों कम होगी, जिससे आपका दर्द भी दोस्तों कम होगा। उम्मीद करता हूँ ये सिंगल टिप्स है, इसका इस्तेमाल करें। साथ साथ एक छोटा और टिप्स भी ऐड कर देता हूँ, जैसे कि आप एक से डेढ़ चम्मच DALCHINI का पाउडर में एक चम्मच शहद मिला के खाली पेट अगर गर्म पानी में, गुनगुने पानी में भी ले लोगे दोस्तों, उससे भी जोड़ों में बहुत फ़ायदा होता है। इसका एक वीडियो पहले भी मैं बना के डाला हूँ। ऐसे हज़ारों जो टिप्स है दोस्तों, एक साथ में वीडियो में बोलना पॉसिबल नहीं है, जो कि हम किताब के आकार में दे दिए हैं। इसका ऑडियो वीडियो भी बना के पेन ड्राइव में भी दिए हैं कि आप उसको सुन के देख के भी अपना इलाज दोस्तों कर सकते हो। ऐसा 26 घंटे का पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम है, ट्रीटमेंट का उसमें मेथोडोलॉजी है। जो किताब देख के पढ़ के करना नहीं चाहते हो वो सीधे आप इस 26 घंटे का पूरा ट्रीटमेंट का जो प्रोसेस है घर बैठ के उसको देखोगे, करोगे और उसका भी दोस्तों रिजल्ट ले सकते हो। वो किताब से भी ज़्यादा पावरफुल है जो बनाया हूँ, तो उसको आप व्हाट्सअप करके हमसे मंगाएं और उसका दोस्तों लाभ उठाएं, चाहे देश में है या विदेश में है। दोस्तों ये जो छोटी-छोटी बातों को आप मानो, इसके साथ-साथ जंक फूड बिल्कुल छोड़ दें, ठंडा खट्टा खाना बिल्कुल छोड़ो, चाय कॉफ़ी अवॉइड करो, शराब और ड्रग्स, सिगरेट, तंबाकू वगैरह बिल्कुल आपको परहेज करनी है अगर आपको एक अच्छा ज़िंदगी जीना है। अदरवाइज यहाँ एंजॉय करने के चक्कर में आप हमेशा अस्पताल का चक्कर लगाओगे, आखिर में दोस्तों कभी ओपीडी, कभी आईपीडी, कभी ऑपरेशन थिएटर, यही ज़िंदगी बन जाता है। समझदारी से काम लो, सिर्फ आनंद और मज़े लेने के चक्कर में अपने ज़िंदगी को बिल्कुल बेकार ना कर दो। इसलिए समस्या का समाधान तभी बनेगा जब हम एक दूसरे को एजुकेट करेंगे। अच्छी अच्छी वीडियो दोस्तों शेयर करें यार दोस्त के बीच में, सब्सक्राइब करके रखें, उसका बेल आइकन बजाएं जिससे कि नई नई वीडियो मेरी आप तक पहुंच सके। याद रखें, करोगे तो पाओगे, मैं हूं या आप हो, सबके लिए एक ही नियम है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।